तो नमस्कार दोस्तों, वेरी गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सबका। चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। देखिए, हाल ही में चर्चित ग्राम चंदेली और गोटी टोला जो एलियंस के लिए चर्चा में रहा है, यह किस जिले में स्थित है? ध्यान दीजिएगा। तो ये चंदेली और गोटी टोला ऑप्शन यहाँ पर है दोस्तों, किस जिले में है? इसका सही आंसर है दोस्तों, करेक्ट आंसर कौन सा है? ऑप्शन नंबर बी सही है, ये कांकेर में है। ओके, ऐड कीजिएगा, कांकेर में है। चलिए इसके संबंध में देखते हैं पॉइंट टू पॉइंट। ये दोस्तों याद रखना है कि वर्ष 2000 जो है चौदह में छत्तीसगढ़ राज्य पुरातत्व विभाग और संस्कृति विभाग आदिवासी बस्तर क्षेत्र के जो है कांकेर जिला के चरामा क्षेत्र में एलियंस और यूएफए को दर्शाने वाले दोस्तों दस हजार वर्ष जो है पुराने शैलचित्र प्राप्त हुए थे। कब? तो 2014 में। और ये शैल चित्र याद रखना दोस्तों कि चरामा क्षेत्र के जो है, है ना, ये आपका चंदेली और गोटी टोला गांव में स्थित है। बाकी इसके अनुसार दोस्तों पुरातत्वविद जे आर भगत के अनुसार इन चित्रों में दोस्तों हॉलीवुड और बॉलीवुड फिल्मों में जो दिखाए गए जो है एलियन की तरह यहाँ पर चित्रण किया गया है, ध्यान दीजिएगा ना ये। और ये शैल चित्र जो है ये प्राकृतिक रंगों से बनाए गए हैं। ओके, ऐड कीजिएगा। ध्यान रखना दोस्तों कि ये चरामा क्षेत्र में है। चरामा किस जिले में है? तो कांकेर में है। गांव का नाम याद रखिएगा, चंदेली और गोटी टोला। ओके, और यहाँ पर एलियंस की तरह दिखने वाले शैल चित्र हैं। ओके, ऐड कीजिएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं दोस्तों, ये है, देखिए हाल ही में चर्चित फुटहा मुड़ा जलाशय यह किस जिले में स्थित है? तो फुटहा मुड़ा जलाशय ऑप्शन यहाँ पर है दोस्तों। देखिए इसका सही आंसर है, करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर देखिएगा बी सही है, ये धमतरी में है। ओके, ऐड कीजिएगा, धमतरी में है। चलिए इसके संबंध में देखते हैं। याद रखिए दोस्तों कि धमतरी जिला के जो है गंगरेल बांध के तट पर है दोस्तों आपका फुटहा मुड़ा। ओके, फुटहा मुड़ा जलाशय यहीं पर है। ओके, ध्यान रखना दोस्तों कि यहाँ पर जो है प्रवासी पक्षियों का जो है जमावड़ा लगा हुआ है और राज्य सरकार ने दोस्तों फुटहा मुड़ा व उसके आसपास के क्षेत्र को दोस्तों रामसर साइट जो है घोषित करने के लिए केंद्र सरकार को प्रस्ताव भेजा है। ओके, ध्यान देना है। और हाल ही में दोस्तों हुए सर्वे और रिसर्च के अनुसार दोस्तों यहाँ पर जो है गंगरेल बांध के तट पर जो है तीन से चार महीनों के लिए यहाँ पर साइबेरिया, अफ्रीका और अमेरिकन पक्षियों से दोस्तों यहाँ पर प्रवासी जो पक्षी है यहाँ पर पहुँचते हैं। ओके, ऐड कीजिएगा। बाकी इसको भी ध्यान रखना है कि बेमेतरा जिला के जो है गिधवा परसदा कॉम्प्लेक्स, ओके याद रखना है ना, ये गिधवा परसदा कॉम्प्लेक्स भी जो है रामसर साइट की जो है कतार में है। ओके, ऐड कीजिएगा। और वही है दोस्तों कि ये है कि रामसर जो है साइट घोषित होने के लिए क्या क्या चाहिए, तो वाटर बॉडी मतलब तालाब या झील या जलाशय होनी चाहिए और साल में दोस्तों कम से कम जो है बीस हज़ार से ज़्यादा जो है पक्षियों का आगमन होना चाहिए। ओके, ऐड कीजिएगा। बाकी ध्यान रखना दोस्तों कि पक्षियों में जो है कुछ जो है रेयर प्रजाति के जो है भी पक्षी ये होनी चाहिए। ओके, ध्यान दीजिएगा, ये सब पॉइंट ऐड कीजिएगा। ओके, चलिए एक मिनट में ये पेन को रेड कर लेता हूँ। ओके।
ये वाला ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। ये है देखिए किस क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य के लिए कांकेर जिला की जो है ग्राम पंचायत मसूल पानी को पांचवें राष्ट्रीय जल पुरस्कार समारोह में ये श्रेष्ठ पंचायत की श्रेणी में द्वितीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो क्षेत्र का नाम याद रखिएगा, है ना, पहले भी हम लोग कवर किए हैं, फिर भी देखेंगे एक बार। Correct answer option number E है, याद रखिएगा जल संरक्षण। ओके, ऐड कीजिएगा। चलिए देखेंगे इसके संबंध में। याद रखिए दोस्तों कि जल संरक्षण के क्षेत्र में जो है उल्लेखनीय कार्य के लिए जो है कांकेर जिला की जो है ग्राम पंचायत मसूल पानी को पांचवें राष्ट्रीय जल पुरस्कार समारोह में ये श्रेष्ठ पंचायत की श्रेणी में दूसरा स्थान प्राप्त मिला है। ठीक है, दूसरा स्थान जो है याद रखना है सम्मानित किया गया है द्वितीय स्थान से। और यही कि विज्ञान भवन नई दिल्ली के जो है विज्ञान भवन विज्ञान भवन में आयोजित कार्यक्रम में जो है केंद्रीय जल मंत्री सी आर पाटिल द्वारा जो है ग्राम पंचायत मसूल पानी की जो सरपंच है, ध्यान देना है सरपंच का नाम याद रखिएगा, श्रीमती रम्या नेताम को पुरस्कृत किया। ओके, ध्यान दीजिएगा। और यह दोस्तों कि जल संरक्षण के क्षेत्र में मसूल पानी पंचायत ने ये उल्लेखनीय कार्य किया है और इस ग्राम पंचायत में जो है एक सौ इकसठ जो है जल सीड संरचनाएं बनाई गई है, जिसमें निन्यानवे फार्म तालाब शामिल है। ओके, ऐड कीजिएगा। और राष्ट्रीय जल पुरस्कार दोस्तों देश भर में जो है व्यक्तियों और संगठनों द्वारा जो है जल समृद्ध भारत के भारत सरकार के जो है विजन को प्राप्त करने के लिए अच्छे काम और प्रयास के लिए है ना, अच्छे काम और प्रयास पर जो ये केंद्रित है। और ये पुरस्कार दोस्तों लोगों में जो है जल के जो है महत्व के बारे में जागरूकता उत्पन्न करने और उन्हें सर्वोत्तम जल उपयोग प्रणालियों में अपनाने के लिए प्रेरित है ना करने के लिए ये दिया जाता है। ओके, ध्यान रखना है कि ये मासूल पानी है ना, मासूल पानी जो है ये ग्राम पंचायत किस जिले में है। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न ये है। देखिए हाल ही में चर्चित खड़गा व्यू पॉइंट यह किस जिले में स्थित है? तो खड़गा भी बोलते हैं, कहीं कहीं खड़सा भी है। ठीक है, ये डीपीआरसीजी से है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा ना। खड़सा व्यू पॉइंट है ये आपका ऑप्शन नंबर डी सही है दोस्तों, ये जसपुर में है। ओके, ऐड कीजिएगा, जसपुर में है। देखिए इसके संबंध में पॉइंट टू पॉइंट सबसे पहले हम लोग को कहाँ चलना है आज, वही है जसपुर। ठीक है, पहले भी देखे हैं। देखिए ये हम लोग का प्यारा छत्तीसगढ़ दोस्तों, और ये है आपका देखिए जसपुर जिला, तीन जिलों की सीमा से लगा हुआ है, ध्यान देना है कौन कौन से। तो ये देख लीजिएगा ये कौन सा है, तो ये आपका बलरामपुर, सरगुजा और ये आपका रायगढ़, तीन जिलों की सीमा से लगा हुआ है। अगर ये है ना कौन से राज्य की जो है सीमा को स्पर्श करती है, तो जसपुर ध्यान देना है, ये आपका उड़ीसा और झारखंड से है ना लगी हुई है। ओके, ये दोस्तों देख लीजिएगा ये बलरामपुर यानी सरगुजा और ये रायगढ़ से लगी हुई है। ठीक है, तो देखते हैं चर्चा में क्यों है। तो याद रखिएगा कि जसपुर जिले के जो है प्रसिद्ध पर्यटन स्थल मयाली में दोस्तों मुख्यमंत्री जी जो है यहाँ पर पहुँचे और यहाँ पर दोस्तों ये सरगुजा क्षेत्र आदिवासी विकास प्राधिकरण की जो है बैठक आयोजित की है, यहीं पर वो पहुँचे हैं। ध्यान ध्यान रखना है दोस्तों कि यहाँ पर जो है मयाली नेचर कैंप के पास जो है खड़गा व्यू पॉइंट है, यहाँ पर उन्होंने सेल्फी लिए। और मयाली नेचर कैंप का दोस्तों स्वदेश दर्शन में शामिल करने के साथ ही दोस्तों पर्यटन विभाग ने जो है मयाली के विकास के लिए 10 करोड़ रुपए की जो है स्वीकृति प्रदान की है। ओके, और मयाली नेचर कैंप जिले के जो है कुनकुरी ब्लॉक के जो है चराईडांड बगीचा हाईवे के जो है यहाँ पर स्थित है। ठीक है, ध्यान रखना कहाँ पर स्थित है, तो कुनकुरी ब्लॉक के जो है चराईडांड बगीचा स्टेट हाईवे के करीब। ओके, तो ये सब पॉइंट है, है ना, ध्यान देना है। और भी दोस्तों इसके संबंध में अभी हाल ही में चर्चा में रहा दोस्तों जशपुर जिला का जो है जम्बूरी देश देखा पहाड़ी। ओके, ऐड कीजिएगा। हाल ही में यहाँ युवा उत्सव का जो है आयोजन किया गया है। ओके, ऐड कीजिएगा जम्बूरी देश देखा पहाड़ी। ओके, अब देखिए दोस्तों जशपुर जिला है ना, पिछले साल भी चर्चा में रहा है दोस्तों जशपुर जिला है ना, इससे एक जो है ना प्रश्न भी पूछा गया था, ये मदेश्वर पहाड़, ठीक है, मदेश्वर पर्वत, ठीक है, इस जिले में है, तो चरईडांड के पास ही दोस्तों ये मदेश्वर पर्वत है। ओके, फ्री में पूछा गया सवाल है ना, याद रखिएगा। दनपुरी जलप्रपात यहीं पर है दोस्तों, या आपका ये लोरो मंदिर जो कि जशपुर जिला में ही है और यहाँ प्रसिद्ध दोस्तों शिव मंदिर है और लोरो घाट यहीं पर है। ओके, ऐड कीजिएगा दोस्तों कि देखिए ये जशपुर जिला के जो है जशपुर नगर अंतर्गत बगीचा विकास खंड के ग्राम पंचायत महनई में मकर भज्जा जलप्रपात है। भैरव पहाड़ यहीं आपको देखने को मिलेगा। ध्यान देना है कि दोस्तों ये आपका देखिए ये कौन सा है, तो याद रखना मदेश्वर पर्वत का है। और ये मदेश्वर पर्वत दोस्तों ये 300 फीट ऊंची उठी है और एक ही चट्टान पर बना हुआ है। और ये दोस्तों याद रखना है आकृति इसकी जो है शिवलिंग के समान है। बाकी ऐड कीजिएगा कि कैलाश नाथेश्वर गुफा, किलकिलेश्वर महादेव मंदिर, राजपुरी शिव मंदिर, कोतेबीरा धाम और जस ये सब दोस्तों जशपुर के जो है प्रमुख शिव मंदिर है। ओके, ध्यान देना है। अगर हम जशपुर की स्थापना की बात करें दोस्तों याद रखना है, है ना, स्थापना हुई उन्नीस सौ अंठानवे में। नौ तहसील है दोस्तों इस जिले में है, है ना, बगीचा, कुनकुरी, मनौरा, जशपुर नगर, पत्थलगांव, दुलदुला, कांसाबेल, फरसाबहार, सन्ना, ये नौ तहसील है कुल, ध्यान देना है जशपुर में। किलकिला घाट यहीं पर है दोस्तों, पत्थलगांव में है किलकिला घाट। और सर्वाधिक जो टमाटर उत्पादित क्षेत्र है लुडेग यही है, है ना। उपनाम की बात करें तो लुडेग को दोस्तों टमाटर की जो है राजधानी कहते हैं। और ऐड की जगह कि एशिया का जो है दूसरा सबसे बड़ा कैथोलिक चर्च कुनकुरी में है। ओके, बाकी अभी हाल ही में ये भी चर्चा में रहा है दोस्तों जसप्योर ब्रांड, ठीक है, याद रखना ये जसप्योर ब्रांड जो है ये जशपुर जिला से है, ध्यान दीजिएगा। और भी दोस्तों याद रखना हाल ही में ये भी चर्चा में रहा दोस्तों सितंबर महीने में कि जशपुर जिला की जो है सोनाजोरी नदी में जो है यहाँ पर रेत में जो है स्वर्ण कण निकालने का जो है काम वर्षों से झोरा जनजाति समुदाय करते आ रहे हैं, सोनाजोरी नदी। ओके, बाकी ऐड कीजिएगा कि सोनाजोरी नदी है ये इब नदी की सहायक नदी है। ओके, और वही है कि दोस्तों यहाँ जो है सोना निकालने में यानी यहाँ के जो रहवासी लकड़ी से बने जिस अनोखे औजार का उपयोग करते हैं दोस्तों उन्हें क्या बोलते हैं, दुब्बायन कहा जाता है। ओके, ध्यान दीजिएगा, ऐड कीजिएगा इसको। ओके, चलिए इतना पॉइंट है जशपुर के बारे में, और भी बहुत सारे दोस्तों कभी हम लोग फिर से ऐड करने की कोशिश करेंगे। ओके, चलिए ये वाला प्रश्न देखिए। देखिए एग्री कार्निवाल 2024 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है, तो ऑप्शन देखते हैं। Correct answer option number B है, याद रखिएगा ये रायपुर में किया जा रहा है। ओके, ऐड कीजिएगा दोस्तों कि इंदिरा गांधी कृषि है ना विश्वविद्यालय रायपुर में जो है चार दिवसीय एग्री कार्निवाल 2024 का जो है राष्ट्रीय किसान मेला एवं कृषि प्रदर्शनी का जो है आयोजन किया जा रहा है। इसकी शुरुआत दोस्तों 22 अक्टूबर को हुआ। ओके, यूथ कॉन्क्लेव के साथ ये शुरू हुआ और ये 25 अक्टूबर तक चलेगा। मुख्यमंत्री जी ने दोस्तों इसका जो है शुभारंभ किया है। ओके, नेक्स्ट प्रश्न ये है, देखिए छत्तीसगढ़ का पहला सौर ऊर्जा पर आधारित शिक्षा पार्क कहाँ बनाया गया है? ऑप्शन देखते हैं दोस्तों इसको। सही आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर देखिएगा सी सही है, ये दुर्ग में बनाया गया है। ओके, ऐड कीजिएगा। याद रखिएगा कि दुर्ग जिला के जो है पाटन ब्लॉक स्थित पंदर दयामार में दोस्तों सौर ऊर्जा पर आधारित ये शिक्षा पार्क बनाया गया है और ये छत्तीसगढ़ का जो है पहला सौर पार्क है जो ऊर्जा पर आधारित है। ओके, ऐड कीजिएगा। बाकी दोस्तों इसकी जो लागत है 9.90 करोड़ रुपए है। ओके, कहाँ बना है ये याद रखिएगा। ओके, चलिए आज के लिए इतने ही दोस्तों, और नेशनल का कल से मैं ऐड करने की कोशिश करूँगा, है ना, क्योंकि दोस्तों थोड़ा प्रॉब्लम है पीपीटी में थोड़ा सा है ना मैनेज करने में, और अभी दोस्तों लिब्रे ऑफिस में ही चल रहा है। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। और इसका जवाब दोस्तों आप लोग को देना है कमेंट्स बॉक्स में। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और हाँ पढ़ते रहिए। वीडियो अगर शेयर करते बनता है दोस्तों तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, ठीक है।